सूने मकान से चोरों ने बड़ी वारदात को दिया अंजाम लोर्मी थानज शेत्र में नहीं थम रही है चोरी की वारदात आज फीर चोरों ने वारद नमबर साथ जो थानज से महज कुछ ही दूरी पर रीटायर टीचर और समास सभी कारिकरता अजगर अली के सूने मकान से दिन दहाड़े चोरी की है और बड़ी वारदात को अंजाम दिये हैं साड़े सत्रह लाख नगत इसके लाबा दस तोले सोने की चोरी शेत्र में हडकम मच गया है वहीं प्रार्थी अजगर अली की रिपोर्ट पर लोरवी पुलिच ने डाग स्कॉयर्ट के साथ खटना इस्थाल पहुँच कर सीसी टीवी फूटेज फिंगर प्रेंट के साथ बारीकी से जांच में जुटी है ग्यारा बज़े विलासपूर गया है विलासपूर से हम लोग कलगभग पांच बज़े आए हैं कितना तोला रहता है सौ गराम करीब रहता है और मेरे घर में कोई नहीं रहता है और इस पैसे को जानने वाले तीन चार प्माच लोग ही है बाकी किसी को जनकारी नहीं है जो क्राइम सी ने उसके हिसाब से पैसे को जो भी ले गया है वो जानने वाले अली जी थाने आकर रिपोर्ट किये हैं कि उनके घर में कोई अग्यात व्यक्ति द्वारा जो चंबर में अलमारी है उसको तोड़कर नगदी कुछ सत्रा लाख रुपया और कुछ गहने लेकर गया हुआ है तो उस पर से हम जो भी इनका डुकुमेंट के दार पर अगे की जाएगी है यह चोर किस रास्ते दाखिल हुए से अभी तक की जाँच में जैसा डॉग स्कॉट के दौरा वो स्मेल के अधार पर हम यह मान रहे हैं कि जो भी चोर है वो पीछे के दरवाजे से एंटर किया है और उधरी के द प्रिंट पार्ट को कहीं दिखाई दे रहा है जो भी है पीछे के तरफ है तो उस पर यह जाँच चर रहा है जहां जहां से डॉग हमारा गया है उस सीची टीवी कैमरे को अभी चेक किया जाएगा बहराल आगे देखने वाली बात होगी कि आरोपी पूलीस की गिरप्त में कब खंसती है लोर्मी से मुंगेली से प्रितम दिवाकर से जीवी जन्ठीवी